हेलो दोस्तों, फिर एक बार आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज Sri Lanka और Bangladesh के बीच asia cup का लीग मैच कैंडी में खेला जा रहा है। Bangladesh ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया। Bangladesh के मोहम्मद नईम और तंजीद हसन दाव की शुरुआत करने मैदान में आए। Sri Lanka के बॉलिंग का मोर्चा संभालने के लिए कैप्टन ने रजिथा को बॉल सौंपा, तो दूसरी छोर से थिक्साना थे। थिक्साना ने जैसे ही दूसरे स्टैंड से बॉलिंग करना शुरू किया, दूसरे ही गेंद पर टी हसन को जीरो रन पर एल बी डब्ल्यू आउट करके Bangladesh के चार रन के स्कोर पर ही Sri Lanka को पहली विकेट का तोहफा दिया। नजमुल शांतो बैटिंग के लिए आए। दोनों बैटरों ने धीरे-धीरे Bangladesh का स्कोर बोर्ड पच्चीस पर पहुंचाया और वहीं डी सिल्वा ने नईम को पेविलियन में भेज दिया। इस तरह Bangladesh की दो विकेट का पतन हुआ। कैप्टन साकिब अल हसन शांतो के साथ जुड़े। अब लग रहा था कि साकिब शांतो के साथ मिलकर एक बड़ी पार्टनरशिप देंगे, लेकिन ये क्या हुआ? साकिब को पथिराना ने मैदान में टिकने ही नहीं दिया और पाँच रन के निजी स्कोर पर कैच आउट कर दिया। Bangladesh का स्कोर तीन विकेट पर छत्तीस रन हुआ। साकिब के आउट होते ही हृदय बैटिंग में आए। हृदय ने शांतो के साथ मिलकर बाजी को संभाला। दोनों ने मिलकर Bangladesh का स्कोर तेरह ओवर में पचास रन पर पहुंचाया। Bangladesh की इनिंग धीरे-धीरे सेट होती जा रही थी। ऐसे में सनाका ने अचानक हृदय को बीस रन पर एल बी डब्ल्यू आउट करके Bangladesh को चौथा झटका दिया। अभी Bangladesh पचानवे रन पर ही पहुंचा था। हृदय ने आउट होने से पहले शांतो के साथ मिलकर पचास रन की भागीदारी की। Bangladesh ने सौ रन करने में छब्बीस ओवर खेला। मुशफ़िकुर रहीम तेरह रन पर खेलकर शांतो का साथ निभा रहे थे। पथिराना के बॉल पर कैच आउट हो गए। मुशफ़िकुर रहीम ने तेरह रन का योगदान दिया अपनी टीम के लिए। Bangladesh की आधी टीम एक सौ सत्ताईस रन बनाकर पैवेलियन लौट चुकी थी। अब देखना है आधी टीम जो बाकी बची है Bangladesh का स्कोर कहां तक ले जाती है। मेहदी हसन ने पाँच रन बनाए और रन आउट हो गए। डी सिल्वा ने मेहदी हसन को रन आउट किया। Bangladesh ने सैंतीसवीं ओवर में एक सौ इकतालीस रन पर छठी विकेट गंवाई। अब बल्लेबाजी के लिए मेहदी हसन आए, उन्होंने छह रन बनाए। आउट होने से पहले Bangladesh को एक सौ पचास के स्कोर को क्रॉस करने में मदद किया। Bangladesh की ये सातवीं विकेट थी।
जो शांता एक तरफ दीवार बनकर खड़ा था, अंत में वो भी थीक्षाना के हाथों बोल्ड हुआ। शांतो ने आउट होने से पहले Bangladesh को 150 रन से ऊपर जाने के लिए महत्वपूर्ण पारी खेली। शांतो ने 122 बॉल खेला, सात चौका लगाया और 89 रन बनाए। शांतो के विकेट Bangladesh की आठ विकेट थी। Bangladesh का स्कोर अभी भी एक रन था। बाद में तस्कीन अहमद और मुस्तफ़िज़ुर रहमान दो रन बनाकर आउट हो गए। Bangladesh ने सिर्फ एक रन बनाए। Bangladesh पूरी 50 ओवर भी नहीं खेल सका। Bangladesh ने 42.4 ओवर खेले और Sri Lanka के सभी बॉलर्स ने अच्छा प्रदर्शन किया। पथिराना ने चार और थीक्षाना ने दो विकेट लिए। अब Sri Lanka को Bangladesh की तरफ से होम ग्राउंड पर सिर्फ एक सौ पैंसठ रन का पलकार मिला है। आइए देखते हैं Sri Lanka टीम के बैटर क्या करते हैं।